अगर कलका मार्केट देखेंगे तो इंट्रेस्टिंग हो सकता है आप लोगों को अगर याद होगा फ्राइडे को मैंने बताया था पोजिस्टनल लेके मैं गया हूँ जैसे जैसे मार्केट नीचे जाएगा मैं ट्रेल करके लेके जाओंगा और मार्केट को थोड़ा सा स्ट्रगल करने दीजे उपर जाने दीज अब यह अगर देखें के 4 देज नेगेटिब कैंडल बनाया है तो कल एक्सपेक्टेशन यह हो सकता है कि नहां कल फर्स्ट आप में एक सार्फ सेलिंग देखने के लिए मिल सकता है 22500 और 22450 कि यहां पर एक रिजिस्टन्स मार्केट कर सकता है यह लेवल पहुंचने के बोजिंग नेगेटिब में ही हो रहा है और एक चीज़े ध्यान में रखो मार्केट को अगर और नीचे जाना था तो इठाश टू फॉल सार्फली और क्विकली कभी भी मार्केट में सेलिंग स्लो एंड स्टडी नहीं होता तो यह सार्फली नीचे फॉल करना चाहिए था क में नीचे आ रहा है थोड़ा बहुत उपर तो कल हो सकता है सेलिंग प्रेसर के कारण फर्स्ट आप में एक सेलिंग का प्रेसर देखने के मिले 22500 या 22450 के आसपास कहीं से फिर रिवर्स हो जाए तो कल मौनिंग आवर में आप सौट कर सकते हो लेकिन आपको प्रॉफिट ब बलसे इसमें मुझे भी प्रॉफिट मिल रहा है तो बहुत सारे लोग सेलिंग में कल मेरे लिए आपको ये सजिस्ट रहे का wil या फर्स्ट आप में आप सेल कर सकते हो उसके बाद अगर वो रिवर्स होना सुरू करता या प्लान करो 22500 equation के ये साइक flat ये τον करता है तो market फिट से एक positive candle भी बना सकता है अगर हम लोग nifty देखेंगे तो continuously same level पे trade कर रहा है ये भी continuously 3 days से negative candle ही बना रहा है तो कल हो सकता है एक falling आये और 11,200 के आसपास फिट से एक momentum उपर की तरप आ जाये और वहाँ पे green color candle में close करें क्योंकि continuously selling में है same जैसे nifty bank nifty country selling में है हो सकता है expiry के आसपास फिर ये profit booking आ जाये जो weekly expiry आ रहा है फिर ये continuously ऊपर चला जाये क्योंकि ये level अभी 11,200,100 थोड़ा सा hold करेगा इतना important नहीं है ये level क्योंकि multiple time test होने के लिए आ रहे है लेकिन still market है indices है तो ये halt कर सकता है यहां पर हम लोग देखेंगे कल पहले first hour में definitely selling का pressure ही में देखूंगा उसके बाद ही फिर हम लोग buying के लिए सो सकते है market जब turn around हो रहा होगा क्योंकि आज का closing हुआ है last hour में वो negative pressure में हुआ है selling के लिए पहले plan होगा फिर उसके बाद अगर gap down खुल जाता है we are going to wait for a price action let's say gap down अगर खुल जाता है 50-60 points या 100 points we are going to wait for price action अगर वहां से profit booking करके फिर नीचे आता है trend line cross होते ही साथ आप trade कर सकते हो अगर price action बना के नीचे आता है तो भी आप trade कर सकते हो ये सारे point ध्यान में रखो price को importance दो जैसे मैंने आपको बताया था bank nifty मैंने holding में रखा है और में ही वेट कर रहा हूँ price जब मेरे level पर आएगा तभी मैं निकालूंगा अगर market को नीचे जाना है तो मैं उसको trail करते जाओंगा अगर market उपर जाएगा तो मुझे confirmation हो गया एक retracement था छोटा सा pullback था फिर उसके अध green candle बना रहा है मेरा stop loss हीट हुआ हर एक trade के पीछे आपका एक region होना चाहिए और उसके पीछे आपका stop loss रेड़ी है लेट से आपने 1000 में कोई stock sell करने के लिए plan किया है कोई तो region होगा किने हाँ कोई trend line हो गया या फिर कोई support resistance देखके आपने trade किया कोई indicator के इसाब से trade किया 1000 में अगर आप sort कहरे हो it's a never confirmation कि नी 100% नीचे जाएगा इसके लिए आपको एक sort अगर किये हो 1010 का अगर आप stop loss लगाए हो अगर ये stop loss निकल जाता है तो ये trade लेने के पीछे का region भी निकल जाता है emotional attachment नहीं होना चाहिए stop loss गया screen बंद करो फिर next trade देखो ये सारे point आपको ध्यार में रखना हम लोग business इसलिए करता है क्योंकि पैसा गर लाना है इसलिए नहीं कि नहीं हम लोग को बजाज finance या बैंक निप्टी बहुत पसंद है बहुत अच्छा anticipation में sell हुआ था और यह हमारा SL भी हिट नहीं कर रहा है अगर कल reverse करता है एक morning hour में selling pressure के बाद reverse करता है तो profit booking आएगा क्योंकि country से इतने लोग sell किये हैं expiry के आसपस profit booking कर सकते हैं तो ये सारे point ध्यार में रखो तो चली दिखते हैं कल कौन से stocks आप trade कर सकते हैं पहला stock के Tata still 400 के नीचे एक fall आ सकता है इसको हम लोग कल trade कर सकते हैं exactly कौन से level पे trade करना है मैं आपको कल telegram चले में बता दूँ आर उसका लिए इन description box में एक point हमें साथ ध्यान में रखो यहाँ पे अगर momentum आपको capture करना है तो यह flat अगर खुल के नीचे आता है तो आपको एक अच्छा momentum हो सकता है कल अगर खुल ही गया 9.95, 3.95 के आसपास अगर यह खुल गया तो already seller को पैसा मिल चुका है जिन लोग आज sold करके गये होंगे 405 में जितने लोग sold करके गये होंगे उन लोग को 10 point का profit already मिल रहा है इन लोग अगर profit booking करेंगे गलती हमेशा लोग यह करते है 1000 में सोस्ते हैं बाई करेंगे by the time उन लोग click button क्लिक करेंगे confirmation देखेंगे यह पहुंच चुका होगा stop loss बहुत कम हो जाएगा इसी साफ से trading होना चाहिए already अगर profit निकल चुका है तो आज छोड़ दीजी आज इसको छोड़ दीजे next time जब यह आएगा तो एक अच्छा गासा profit मिल सकता है यह point सारे छोटे छोटे point ध्यान में रखो प्यूंकि हर दीन आप अगर सोचोगी profit कमाना है तो possibly नहीं होगा next stock है just dial weak stock है मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ और यह बीच में उपर तो जाता है जैते PSU sector यह उपर जाता है फिर कहिना के कुछ टाइम के बाद weak sector होने के करण नीचे आ जाता है just dial उपर गया था अभी यह देखिए continuously नीचे आ रहा है अगर यह 365 क्रॉस कर देता है यहाँ पे कुछ खास यहाँ पे support भी नहीं है क्रॉस करता है तो एक momentum इसको नीचे की तरव मिल सकता है यह हो सकता है एक दो दिन ही आप यह halt कर जाए फिर breakout दे लेकिन यह stock आपको selling के लिए देखना चाहिए यह ध्यान न रखो एक अच्छा कासा momentum इसके अंदर भी हो सकता है next stock jubiland food बहुत ही अच्छे level पे है 2300 का round level भी आने वाले time में अगर यह level cross करता है तो एक बड़ा momentum हो सकता है अगर आप देखेंगे देखें लास्ट टाइम भी 2200 के नीचे close दिया एक बार यह touch किया तो एक बड़ा momentum हुआ market नीचे आया जहां से previous breakout दिया था उसी level के असपास यह support लेके फिर cross करने का कोसिस कर रहा है कल अगर यह momentum होता है तो 2300 के आसपास फिर आप profit booking कर सकता हूँ एक अच्छा कासा momentum हो सकता है मारूती अगर देखेंगे लास्ट टाइम देखें यहाँ पर एक breakout दिया था यह इसने correct फिर यहाँ पर यह halt कर रहा है फिर इसी level पर अगर यह momentum देता है तो एक अच्छा कासा momentum दे सकता है इसको भी हम लोग trade कर सकते है देखें सेम चीजे मैं आपको एक फिल्म कर रहा हूँ बैंग निप्टी जैसे continuously चार candle negative बनाया सेम मारूती ने भी चार candle negative बनाया था उसके बाद यह halt करता है continuous momentum के बाद market halt करता है जैसे बैंग निप्टी यह already बना चुका है हो सकता है कल selling के लिए pressure आए यहाँ पर जैसे morning hour में buying के लिए pressure था लेकिन फिर selling अगर जितने लोग buy करके बैठे हुए उन लोग भी अगर profit booking करेंगे तो थोड़ा negative candle यहाँ पर बना तो बैंग निप्टी में positive candle या फिर same doji type का candle बन सकता है एक profit booking के कारण यह point थोड़ा ध्यान में रखो कल में morning hour में sell करके फिर यह buying के लिए जा सकता है मारोती भी कल हम लोग buy कर सकते exactly console level पर trade करना है कलम आपको टेलिया अन चलम में बता दूगा वीडियो चला करते हैं फिर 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 को like and share करना हो दो यह फिर फिर्ट्स अभी के लिए इतना है थैंक यू